वारियों, वेल्कम ओल आफ यू टो और चैनल ABC Grammar Point तो जैसे कि आप जानते हैं इसका नाम है 10-Minute Grammar Can Change Your Life तो आज का जो टॉपिक है वो क्या है टॉपिक Childish and Childlike तो सबसे पहले आपको समझना होगा कि Childish और Childlike अगर हम इसकी Parts of Speech की बात करें तो एक इसका काम करता है तो Childish और Childlike दोनों हमारे क्या है Adjective हैं, बोथ हर Adjective अब इनके अर्थ को जानते हैं तो Childish का मतलब क्या होता है बहुत ही silly, foolish जैसे कि आप देख सकते हैं आप और आपको एक image दिखाई गई है Childish तो Childish को अगर हम हिंदी में जाने तो इसका क्या होता है, बचकाना जैसे बहुत सारे होता क्या है कि बहुत बड़े लोग कभी-कभी ऐसी activity करते हैं जो like नहीं किया जाता है मतलब एक दम बचकाना हरकत तो उसी को हम लोग क्या बोलते है Childish और Childish वर्ड जो है जो adjective है इट इस यूज़ फो बड़ सिंस यह हमेशा किस के लिए यूज़ किया जाता है बुरे सिंस के लिए मतलब यह अच्छा वर्ड नहीं है You are Childish in your behavior आप अपने behavior में क्या हो Childish हो तो Childish का मतलब क्या है बचकाना दूसरा adjective हमारा जो है वो Childlike अब Childlike अब इसका मतलब क्या है बच्चे के जैसा अब जैसे कि आप image देख सकते है Childlike की तो Childlike का मतलब बहुत ही भोला भाला बहुत ही सीधा सादा जैसे होता है कि कभी कभी आप ऐसे लोगों से मिलते हो जिनका behavior Childlike होता है मतलब उनके अंदर कोई बनावटी चीज़ नहीं होती बहुत ही वो innocent होते है मासूम होते है अपने character में अपने behavior में तो उन्ही को हम लोग क्या बोलते है Childlike बोलते है तो Childish का मतलब बुरे sense में यूज़ होता है और Childlike जो होता है वो किस sense में यूज़ होता है अच्छे sense में होता है तो यहां तक यह clear हो गया होगा Childish and Childlike अब हम लोग कुछ sentences लेते हैं और उसको आपको fill करना होगा कि यहां पर Childish भरा जाएगा या Childlike भरा जाएगा तो पहला sentence आपका क्या है She was In her trust and belief क्या लिखा हुआ In her trust and belief अब इसका मतलब यह हुआ She was वो थी In her trust and belief अपने विश्वास में Trust and belief विश्वास और उम्मीद में वो क्या थी तो आपको भरना होगा Childish और Childlike तो कौन सो option होगा Childlike तो इसका मतलब यह हुआ वो बहुत ही माशूम थी बहुत ही इनोसेंट थी किसमें इनोसेंट थी अपने ट्रस्ट और ब्लीफ में दूसरा sentence आपका बोड पर है Such फिर bracket में क्या लिखा हुआ है Childish Oblix Childlike Childish Oblix Childlike Navity In a grown-up person Is very irritating अब इसका मतलब क्या Such ऐसा Childlike और Childish Navity Navity का मतलब Innocence मासूमियत In a grown-up person Grown-up person में Grown-up person Means बड़े लोगों में Is very irritating बहुत ही irritating करता है Irritating का मतलब चिरचिड़ा कर देना अब इसमें वर्ड क्या लगा हुआ है Irritating तो इससे sense समझ में आ गया होगा कि अच्छे sense के लिए नहीं यूज किया जा रहा है It is used for bad sense किसके लिए यूज किया जा रहा है Bad sense के लिए तो definitely यहां पर क्या भरा जाएगा Childish Well Third example क्या है Marries No Maze Maze Bracket में क्या लिखा हुआ है Childish Child life Charm Charm में चुनो Attraction Aakarsar Has always captivated her husband हमेशा उसके Aakarsar ने उसके पती को Captivated किया है मत्तब मोहित किया है Attract किया है Aakarsit किया है तो उसमें क्या होना चाहिए Child like क्योंकि मासूमियत को Indicate कर रहा है उसकी जो मासूमियत है उसने उसके husband को हमेशा Attract किया है और last example हमारा क्या है जो constant आपका constant निरंतर Petulence is most Petulence का मत्तब चिरचिड़ापन Is most बहुत जादा तो आपका लगातार जो चिरचिड़ापन है जो नक्रा है वो क्या है तो childish है या child like है definitely वो क्या होगा हमारा childish होगा तो clear हो गया होगा फिर से एक बार recap कर लेते हैं childish का मतलब क्या होता है बचकाना बुरे सिंस में यूज किया जाता है and child like child like का मतलब just like a child एक बच्चे के जैसा माशूमियत से भरा हुआ ये किस सिंस में यूज किया जाता है अच्छे सिंस में यूज किया जाता है good sense तो इस तरीके से अगर माल लिया जाए आपके examination में ये fill in the blanks में आ जाए या माल लो आपके vocabulary में ये word आ जाए तो हमिसा दिमाग में रखना कि child is bad sense के लिए होता है और child like जो होता है वो किस लिए होता है अच्छे सिंस के लिए होता है तो I hope you would have liked it आपने जरूर इसको पसंद किया होगा तो इसी तरीके से ने ने topic के साथ मैं आपके सामने आता रहूंगा Thanks a lot